हेलो गाइस, आज हम couple of cuckoos के एपिसोड 67 को एक्सप्लेन करने वाले हैं और ये एपिसोड मांगा के चैप्टर 138 और 139 पे बेस्ड है। लास्ट एपिसोड के एंड में हमने देखा था nagi को Hiro का मैसेज आया था जिसमें Hiro ने लिखा था क्या हम मिल सकते हैं, और आगे Hiro लिखती है मैं नाका मैगोरू स्टेशन के फ्रंट पे तुम्हारा वेट कर रही हूँ। और अब nagi उस स्टेशन पे पहुंचता है और Hiro कहती है हे nagi, इधर, मैं इधर हूँ। nagi उसके पास जाता है और पूछता है क्या हुआ, कुछ गड़बड़ है क्या? Hiro कहती है नहीं, बिल्कुल नहीं। और फिर Hiro शर्माने लगती है और कहती है क्या मैं किसी रीजन के बिना तुमसे नहीं मिल सकती? nagi कहता है नहीं, बिल्कुल तुम मिल सकती हो। वो कहता है बात सिर्फ ये है कि जब भी तुम मुझे बुलाती हो तो कुछ इम्पोर्टेंट होता है। और अब दोनों किसी कैफ में जाते हैं और nagi Hiro को सब कुछ बता देता है, वही सारी फैमिली मेंबर ना होने वाली बातें। और Hiro कहती है तो इसीलिए तुम उदास महसूस कर रहे हो क्योंकि तुम अपने गिल्ट को होल्ड करे हुए हो। nagi कहता है गिल्ट? Hiro कहती है यप, क्योंकि तुम्हें फील हो रहा है तुमने कुछ गलत किया है। आगे वो कहती है क्या ये ठीक नहीं है कि तुम अपने रियल मॉम डैड से मिल पा रहे हो? क्या किसी ने कहा ये गलत बात है? nagi कहता है नहीं। और nagi के गाल लाल हो रहे थे। वो सोचता है Hiro बहुत क्लोज है। और Hiro कहती है और तुम्हारे उमिनो साइड वाले पेरेंट्स, क्या उन्होंने कभी कहा कि तुम उनके बेटे नहीं हो? nagi कहता है उन्होंने कभी नहीं कहा। और फिर Hiro कहती है तो ये सब बस तुम्हारे हेड में ही चल रहा है। और nagi कहता है बात ये है कि मैंने कभी अपने दूसरे पेरेंट्स के साथ जुड़ने की प्लानिंग नहीं करी थी, पर इससे पहले कि मैं ये जानता मैं यहाँ हूँ। Hiro कहती है ये कुछ ऐसा है जिसे तुम जानो और ये तुम्हारा खुद का डिसीजन होगा। वो कहती है कुछ भी हो, कम से कम तुम उन्हें जान तो सके। और आगे वो कहती है दोनों ही साइड तुम्हारे पेरेंट्स हैं जिनकी सराहना की जानी चाहिए, तुम्हें ये एक्सेप्ट करना ही होगा। और वो बोलती है ऐसा नहीं है कि वो कोई और बन रहे हैं, बल्कि इसके बजाय हम इसे ग्रोथ कहते हैं। nagi कुछ खा रहा था और वो बोलता है क्या ये सही है? Hiro स्माइल करते हुए कहती है श्योर ये है। और nagi कहता है पर मेरे पेरेंट्स उमीनो हैं और हमेशा वही रहेंगे। और Hiro हंसते हुए कहती है ये भी ठीक है। और अब दोनों स्टेशन पे वापस जाते हैं और Hiro कहती है तो अब तुम्हें अपने घर वापस जाना चाहिए। nagi कहता है कम से कम मुझे तुम्हें घर तक छोड़ने तो दो। Hiro कहती है ये ठीक है, बस मुझे यहाँ से ट्रेन ही तो पकड़नी है। और वो कहती है कल मिलते हैं। और अगले सीन में हम nagi को उमिनो रेस्टोरेंट पहुंचते हुए देखते हैं। वो गेट ओपन करता हुआ चिल्लाता हुआ बोलता है I am back. योहेई एक चेयर पे बैठे हुए थे और बोलते हैं तुम डैम स्लो हो, हम ऑलरेडी सब क्लोज कर चुके हैं। nagi कहता है सॉरी। और वो पूछता है सब कहाँ हैं? और योहेई कहते हैं साची और एरिका थर्ड फ्लोर पे डिनर कर रहे हैं। nagi कहता है अच्छा। और योहेई टीवी पे न्यूज सुन रहे थे। और nagi कहता है क्या आपने अभी तक खाना नहीं खाया? और फिर nagi उनके लिए कात्सु डॉन बनाता है और उन्हें सर्व करता है। योहेई खाते हुए कहते हैं यमी। वो बोलते हैं तुम्हें पता है तुम उसे देख रहे हो जिसने आज 200 से ज्यादा लोगों को कात्सु डॉन सर्व किया है। और आगे वो बोलते हैं not bad nagi, तुम वर्ल्ड के सेकंड बेस्ट कात्सु डॉन बनाने वाले बनोगे। nagi खाने से पहले प्रे कर रहा था और कहता है सेकंड। और योहेई कहते हैं क्योंकि नंबर वन तो तुम्हारे डैड है। और nagi खाते हुए कहता है हाँ हाँ। और आगे वो बोलता है ये कात्सुडोन की रेसिपी जो आपने मुझे बनाना सिखाई थी, मैंने इसे ओकिनामा की पार्टी में मेहमानों को एंटरटेन करने के लिए बनाया था और सबको ये बहुत पसंद आया। योहेई कहते हैं उन्हें आना ही था, आखिर ये मेरी नंबर वन स्पेशलिटी डिश है। और अब nagi को अपने बचपन के वो दिन याद आ रहे थे जब योहेई उसे बता रहे थे, ये मेरी सीक्रेट रेसिपी है, इसे हमेशा याद रखना। nagi ने कहा था क्यों, और योहेई ने बोला था ये एम्बेरसिंग नहीं होगा कि एक कुक के बेटे होते हुए भी तुम्हें एक सिंगल चीज बनानी नहीं आती। nagi उस टाइम भी बुक ही पढ़ रहा था और उसने बोला था नहीं, और योहेई ने कहा था तुम एक जिद्दी लड़के हो। और आगे उन्होंने बोला तुम स्मार्ट हो nagi, शायद तुम्हारा एंड मेरी तरह ना हो, पर खाना बनाने से बेटर इस दुनिया में कुछ भी नहीं है। और वो बनाना स्टार्ट कर चुके थे। और nagi बोलता है अंडे का कलर बदल गया। योहेई बोलते हैं क्योंकि मैंने इसकी हीट बढ़ा दी है। और nagi खुश होता हुआ कहता है हीट मॉइस्चर रिएक्शन। उसने बोला था कुकिंग बिल्कुल साइंस की तरह है, और योहेई ने बोला था कुकिंग इज लव। और इन सब बातों को याद करके nagi के गाल लाल हो रहे थे, वो स्माइल भी कर रहा था और सडनली उसे खांसी आ जाती है। और योहेई बोलते हैं क्या तुम ठीक हो, तुम जिस तरह से मुस्कुरा रहे हो ये मुझे परेशान कर रहा है। और आगे वो बोलते हैं खैर जो भी हो, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरा बेटा इतना अच्छा सर्व कर पाएगा। nagi कहता है हम्म। और योहेई बोलते हैं मैं तुमसे शॉप को टेक ओवर करने की बात करना चाहता हूँ। nagi हैरान हो जाता है और योहेई बोलते हैं क्योंकि तुम अमानो के बच्चे भी हो और उनके पास बड़े-बड़े होटल हैं जिनको भी टेक ओवर करने की जरूरत है, तो मुझे इसमें भी कोई आपत्ति नहीं है, पर ऐसा होने से पहले अगर ये जगह बची रही तो जो मैंने बोला उसके बारे में एक बार सोचना। और nagi बोलता है अगर आप अचानक से इस तरह की बातें बोलोगे तो मुझे नहीं पता। और तभी नामी वहां आती है और nagi को देखकर कहती है ओह nagi तुम यहाँ क्या कर रहे हो। और nagi कहता है मॉम क्या अब आप ठीक हो। नामी कहती है कैसा रहेगा अगर पहले तुम मेरे क्वेश्चन का आंसर दो। वो कहती है मतलब तुम पहले भी यहाँ आ चुके हो ना, छुप छुप कर यहाँ पे सामान ड्रॉप करने, तुम क्या करने की ट्राई कर रहे थे। nagi सोचता है मैंने ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। वो बोलता है अगर मैं यहाँ था तो क्या हुआ। और योहेई बोलते हैं मुझे नहीं पता तुम किस बारे में बात कर रही हो। और नामी nagi को देखती हुई बोलती है मैं इमीडिएटली बता सकती हूँ कि वो तुम थे। और योहेई चिल्लाते हुए बोलते हैं तुम यहाँ आए और तुमने हेल्प करने का कष्ट भी नहीं किया। और nagi कहता है खैर ये सुनकर अच्छा लगा कि आपका काम ठीक चल रहा है। और नामी तिरछी नजरों से किसी को देखती हुई बोलती है थैंक्स टू यू. और योहेई नामी से बोलते हैं मैंने तुम्हें आराम करने को बोला था। और नामी कहती है वो खांसी तो फेक थी। और आगे वो बोलती है बाय द वे nagi वो जो लड़की बाहर है वो कौन है। nagi पीछे देखता हुआ कहता है कौन सी लड़की, और वहाँ और कोई नहीं Hiro थी। वो बोलती है नाइस टू मीट यू, मेरा नाम Hiro सैगावा है, मैं nagi की गर्लफ्रेंड हूँ। और सब लोग हैरान हो जाते हैं और nagi ने भी ये एक्सपेक्ट नहीं किया था। आगे Hiro बोलती है परेशान करने के लिए सॉरी, स्पेशली इतनी रात को। और योहेई चिल्लाते हुए बोलते हैं यहाँ चल क्या रहा है, ये इतनी क्यूट लड़की nagi की। और नामी कहती है, nagi तुम्हें एक्सप्लेनेशन देना होगा। और nagi फटाफट तेज और जल्दी जल्दी बोलना स्टार्ट करता है, मैंने सोचा कि एक गर्लफ्रेंड होना जबकि आपकी पहले से ही एक फियांसे है, एक तरह की बात है, आपको पता ही है। ये बस इसीलिए हुआ क्योंकि मैंने सोचा कि शायद हम एक दूसरे से कभी नजर नहीं मिला पाएंगे। वो कहता है मैं सीरियसली Hiro को डेट कर रहा हूँ, तो प्लीज समझने की कोशिश करे कि मैं सिर्फ पूरी फियांसे प्रॉब्लम से भागने की कोशिश नहीं कर रहा। और योहेई Hiro से बोलते हैं, अगर तुम्हें कोई प्रॉब्लम ना हो तो यहाँ बैठो। और Hiro कहती है थैंक यू सो मच। और नामी कहती है मैं चाय बनाती हूँ। और nagi तो अपना एक्सप्लेनेशन दे ही रहा था, पर अचानक से ये सब देखता हुआ कहता है मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा। और Hiro nagi के पेरेंट्स से कहती है मेरी चिंता मत करो, आपने दिन भर इतना काम किया है, इसके बाद मैं आपको और परेशानी नहीं देना चाहती। और नामी बोलती है मैंने कभी नहीं सोचा था कि nagi को कोई गर्लफ्रेंड मिलेगी। और योहेई हंसते हुए बोलते हैं हम तो यही सोचते थे इसका जीवन बस स्टडी करते हुए बीतेगा। और nagi Hiro को चाय सर्व करता है और सोचता है इन्हें इससे प्रॉब्लम क्यों नहीं है। और Hiro नामी से पूछती है अब आप कैसी हैं? और नामी कहती है क्या nagi ने तुम्हें बताया, मुझे इस तरह देखने के लिए सॉरी। और योहेई कहते हैं तुम्हें जाकर रेस्ट करना चाहिए। और नामी कहती है मैंने पूरे दिन रेस्ट ही तो किया है और अब मैं बिल्कुल ठीक फील कर रही हूँ। और nagi सोचता है मैं समझ गया, मॉम और डैड मेरे ओपिनियन की रिस्पेक्ट करते हैं। और योहेई नामी से बोलते हैं अपने आप को इतना पुश मत करो। और नामी योहेई को हल्का सा पंच करती है और ये देखकर Hiro कहती है आप दोनों के बीच में अच्छी बनती है। और nagi मन में बोलता है इसे ये पसंद आया। और योहेई कहते हैं पर मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं ये दिन देख पाऊंगा। वो बोलते हैं nagi के पहले कोई भी दोस्त नहीं थे, तो उसके लिए अपनी गर्लफ्रेंड को यहाँ लाना। और Hiro कहती है सच में? वो कहती है मैं nagi को इसीलिए जानती हूँ क्योंकि वो हमेशा टेस्ट प्लेसमेंट को लेकर झगड़ता रहता है। मुझे लगता है आप ये कह सकते हो कि ये सब ऐसे ही स्टार्ट हुआ था। और योहेई कहते हैं ओह तो वो स्टूडेंट तुम हो जो टॉप पे रहती थी और nagi जिसके बारे में बात करता रहता था। और नामी कहती है तो इसका मतलब ये है कि तुम nagi से ज्यादा होशियार हो। और Hiro कहती है मुझे लगता है कि ऐसा ही होगा, है ना। और nagi के पसीने छूट रहे थे और वो बोलता है पर आपको पता है आखिर में मैं ही फर्स्ट आया। और Hiro कहती है बस अभी के लिए। और योहेई कहते हैं तो बेसिकली तुम दोनों राइवल्स हो। और नामी कहती है मुझे विश्वास है तुम दोनों में अच्छी बनेगी क्योंकि तुम दोनों स्मार्ट हो। और nagi मन में बोलता है अब मुझे समझ में आया, Hiro मेरे पेरेंट्स के सामने अच्छी दिखना चाहती है। और नामी कहती है मुझे लगता है बेस्ट स्टूडेंट्स जेनेटिक लेवल पे अलग ही तरह से बिल्ट होते हैं। और योहेई Hiro से पूछते हैं तुम्हारे पेरेंट्स क्या करते हैं? और Hiro बताती है मेरी फैमिली मैगुरो श्राइन चलाती है। और योहेई शॉक होते हुए कहते हैं क्या वो फेमस वाला? Hiro कहती है हाँ वही फेमस वाला। और अब योहेई को पसीने आ रहे थे। वो बोलते हैं ये किड सच में डिफरेंट है। और नामी कहती है तो इसका मतलब? और Hiro कहती है मैं उनकी इकलौती चाइल्ड हूँ तो मैं श्राइन की उत्तराधिकारी हूँ, है ना nagi? और nagi हाँ हाँ कहता है और मन में बोलता है क्या तुम्हें सच में मुझसे ये कहलवाने की जरूरत है? और उसे पसीने भी आ रहे थे। और योहेई दोनों चलते हुए कर रहे थे। पर ये कहने के बाद हीरो पीछे मुड़कर nagi की तरफ देखती है और कहती है क्योंकि मैं एरिका से हारना नहीं चाहती। और अब सीन एरिका और साची पे शिफ्ट होता है, जहां एरिका लेटी हुई थी और कह रही थी कात्सुडोन बेस्ट है। और साची उसे बोलती है तुम खाने के डायरेक्ट बाद सो रही हो, क्या हो तुम एक गाय? और एरिका कहती है पर मैं बनी हूँ। और साची कहती है ये नींद में बोल रही है। और साची उसे उठाती है और एरिका कहती है मुझे लगा हम यहाँ रात के लिए रुक रहे हैं। और साची कहती है हाँ हम रुक रहे हैं पर उठो। एरिका उठते हुए कहती है क्या हुआ? साची कहती है क्या हम गर्ल टॉक कर सकते हैं? और यहीं पे ये एपिसोड एंड हो जाता है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब करें। कल मिलते हैं एक और एपिसोड के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।